तो इस वीडियो में गाइस हम लोग बात करने वाले हैं आज ये smackdown के शो के बारे में, जहां पर Brock Lesnar के ना होते हुए भी Brock Lesnar बॉम्ब फट चुका है। कैसे, सारी चीजों को इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। Universal Championship का मैच भी हमको देखने को मिला Roman Reigns and Finn Balor के बीच में। एज और सेथ रॉलिंस की स्टोरी लाइन लग रहा था खत्म हो चुकी है, लेकिन गाइस इनके बीच है अनफिनिश्ड बिजनेस। तो सारी चीजों को इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। और हाँ, आज इस वीडियो में आपके जबरदस्त फायदे की बात भी होने वाली है, तो वीडियो के साथ लास्ट तक चिपके रहना। तो फिर देर किस बात की, शुरू करते हैं।
Okay. Hello chatters, my name is Rohit and you are watching Wrestle Chatter.
सबसे पहले गाइस हमको जो शो की स्टार्टिंग है वो देखने को मिलती है ब्लड लाइन के साथ, यानी कि दी ऊसोस के साथ। वो रिंग में आते हैं और वो बात करते हैं कि कैसे पिछले हफ्ते जो स्ट्रीट प्रॉफिट्स हैं उन्होंने फैमिली बिजनेस में अपनी नाक घुसेड़ घुसेड़ने की कोशिश करी, उन्होंने हेड ऑफ द टेबल को डिसरिस्पेक्ट करने की कोशिश करी। इतने में यहाँ पर जो स्ट्रीट प्रॉफिट्स है वो भी आ जाते हैं और उसके बाद वो यहाँ पर इनको टॉन्ट करते हैं। और ये नंबर वन कंटेंडर्स बनने वाला मैच था, मतलब यहाँ पर अगर स्ट्रीट प्रॉफिट्स जो है वो जीत जाते तो इसके बाद जो है उनको अपॉर्चुनिटी मिलती टैग टीम चैंपियनशिप के लिए। इसके बाद हमको इन जो है दोनों टीम्स के बीच मैच देखने को मिलता है और हमको बैक स्टेज से ये भी देखने को मिलता है कि जो Roman Reigns and Paul Heyman है वो भी यहाँ पर मैच को जो है अपने लॉकर रूम में बैठकर आराम से नज़ारे ले रहे होते हैं। अब मैच के अंदर ये ठीक ठाक पेस पर मैच चल रहा होता है, लेकिन मैं यही सोच रहा था कि मैच में होगा क्या, जीतेगा कौन, क्या यहाँ पर ऊसोस को हराया जाएगा या फिर स्ट्रीट प्रॉफिट्स को जिताया जाएगा, क्योंकि ऑब्वियसली अगर स्टोरी लाइन चलानी है ऊसोस और स्ट्रीट प्रॉफिट्स की तो यहाँ पर स्ट्रीट प्रॉफिट्स को जीतना पड़ेगा। तो बड़ा ही इंटरेस्टिंग एंगल लिया यहाँ पर, क्योंकि डब्ल्यू डब्ल्यू ने इस मैच में डिस्क्वालिफिकेशन से रिजल्ट निकाला, क्योंकि जे ऊसो जो कि मैच में लीगल मैन नहीं थे वो रिंग पोस्ट के ऊपर ही फोड़े जा रहे हैं बार बार, जिसके बाद रेफरी को मैच रुकवाना पड़ जाता है, डिस्क्वालिफिकेशन से मैच का रिजल्ट निकलता है। और उसके बाद क्या होता है, मैच खत्म होने के बाद जो ऊसोस है वो लगातार अपना जो अटैक है वो कंटिन्यू करते हैं, लेकिन मैच में फाइट बैक, मैच खत्म होने के बाद अपर हैंड जो है वो हमारे मॉन्टेस फोर्ड और एंजेलो डॉकिंस ही ले जाते हैं। और उसके बाद जो है उन्होंने स्टैंड टॉल किया। और ये सारे जो नज़ारे हैं वो बैक स्टेज से रोमन रेंस देख रहे होते हैं और वो ये कहते हैं कि भैया पॉल हेमन जरा तुम ये ऊसोस है ना इनको मेरे पास लेकर आओ, इनसे मेरे कुछ बात करनी है। लेकिन गाइज ये चीज़ इंपॉर्टेंट नहीं थी, हमको बाद में बैक स्टेज सेगमेंट क्या देखने को मिलता है इसके ठीक बाद कि पॉल हेमन ऐसे जा ही रहे होते हैं ऊसोस के पास, लेकिन केला ब्रैक्सटन आती हैं उनसे इंटरव्यू लेने। और आपको पता नहीं है कि पिछले कुछ टाइम से हमको केला ब्रैक्सटन और पॉल हेमन के बीच ऐसे बात ऐसी सुनने को मिलती है। तो यहाँ पर जैसी केला ब्रैक्सटन सवाल पूछने जा रही होती हैं, पॉल हेमन का फोन बजता है और गाइज वहां पर जो उनकी रिंगटोन लगी हुई थी वो कोई और नहीं थी बल्कि वो Brock Lesnar का थीम सॉन्ग था। और जैसे ही वो होता है पॉल हेमन एकदम हड़बड़ा जाते हैं और वो कहते हैं भाई ये तो बहुत गलत टाइम पे बज गया। वो फोन को जो है साइलेंट करते हैं, लेकिन फिर से Brock Lesnar का वो जो है वो फिर से थीम बजती है और लग रहा होता है कि किसका कॉल आ रहा है। लेकिन बाद में गाइस हमको जाकर क्या पता चलता है, जब बाद में सेगमेंट था तो पॉल हेमन रोमन रेंस के पास जाते हैं और वो ये कहते हैं कि एक प्रॉब्लम हो गई है। रोमन रेंस कहते हैं क्या प्रॉब्लम, मैं तो फिन बैलर को तोड़ फोड़ के रखने वाला हूँ। तो पॉल हेमन ये कहते हैं कि Brock Lesnar प्रॉब्लम है, क्योंकि नेक्स्ट वीक जो Madison Square Garden, मैंने आपसे कहा था ना Madison Square Garden के शोज हमेशा बड़े होते हैं, वहां पर गाइस Brock Lesnar अपना रिटर्न करने जा रहे हैं, यानी अगली smackdown में आपको देखने को मिलेंगे Brock Lesnar. तो रोमन रेंस का इस पर आंसर होता है, रोमन रेंस भी थोड़े से हैरान परेशान तो होते हैं, लेकिन वो ये कहते हैं कि कोई नहीं, Brock Lesnar का भी जब टाइम आएगा तो उसको मैं देख लूंगा। लेकिन जब उनको ये पता चलता है कि ब्रॉक नेक्स्ट वीक आने वाले हैं तो रोमन रेंस के भी थोड़े से छक्के छूट जाते हैं। और उसके बाद पॉल हेमन ये कहते हैं मुझे नहीं पता भाई, ये पिछले एक डेढ़ साल में पहली बार हुआ है कि ब्रॉक ने मुझे कॉल किया था। और उसके बाद रोमन रेंस ये भी कहते हैं कि तुम्हें ये कैसे नहीं पता कि आज के शो पर Brock Lesnar नहीं है, क्या पता वो आज भी हो। और हमारे दिमाग में क्वेश्चन मार्क की ऐसी घंटी बजा दी थी कि क्या आज Brock Lesnar शो पर अपीयर हो सकते हैं। तो इस तरीके से डब्ल्यू डब्ल्यू ने पूरी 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 जो है बड़ी इंटरेस्टिंग सी कहानी बना दी थी। तो ये चीज़ देखकर काफी मजा आया। और गाइस Brock Lesnar का बम ऐसे फटा है कि आपको next week Brock Lesnar show पर देखने को मिलेंगे। तो ये काफी मजेदार सी चीज थी। अब smackdown के बारे में तो हम लोग ऐसे रोज बात ही करते हैं, लेकिन आप जरा बात कर लेते हैं आपके कुछ फायदे की भी। तो फायदे की बात आप लोगों के लिए यह है कि चाहे आप आपके मम्मी पापा से पॉकेट मनी लेते हो या फिर आप खुद कोई जॉब करते हो, एक काम आप लोग जरूर करते होगे और वो है ऑनलाइन शॉपिंग। फिर चाहे वो अमेजॉन से हो, मिंत्रा से हो या फिर आजियो से हो या फिर मेडिसिन वगैरह लेनी हो। पैंडेमिक का टाइम चल रहा है, हम सब लोग घर से ऑनलाइन शॉपिंग करना प्रेफर करते हैं। तो कैसा हो अगर आप ऑनलाइन शॉपिंग करते करते ही रियल पैसे कमा पाओ, मतलब रियल बैंक में जो आप पैसे ले सको। तो गाइस यही मजा मैं आपको देने वाला हूँ। कैश करो के साथ मिलकर मैं आपके लिए ये ऑफर लेकर आया हूँ। और गाइस ये बिल्कुल जेन्युइन है क्योंकि रतन टाटा ने इसमें इन्वेस्ट किया हुआ है, तो आप बिल्कुल इस पर ट्रस्ट कर सकते हो। सिंपली आपको करना कुछ नहीं है, डिस्क्रिप्शन में आपको पहले ही लिंक मिल जाएगा, वहां से गाइस अगर आप कैश करो के ऊपर साइन अप करते हो तो पहले कैशबैक तो आपको मिलेगा ही मिलेगा, लेकिन साथ में पच्चीस रुपए का आपको इंस्टेंट बोनस मिलेगा। या फिर आप सिंपली क्या कर सकते हो, Playstore के ऊपर आप लोग जाओ, कैश करो आप डाउनलोड करो और वहां पर मेरा जो कोड है CHATTER25 आप लोग उसको डाल लेना, पच्चीस रुपए का बोनस आपको वैसे भी मिल जाएगा। उसके बाद आपको सिंपली कैश करो के ऊपर क्या करना है, जो भी वेबसाइट से आपको शॉपिंग वगैरह करनी है वो वेबसाइट आप लोग चुन लो। उसके बाद आप लोग ऑरेंज बटन के ऊपर टैप करना और सिंपली आप लोग जैसे शॉपिंग करते हो वैसे ही शॉपिंग करना। जब आपका सारा प्रोसीजर कंप्लीट हो जाएगा तो उसके बाद आप लोग कैश करो के अर्निंग सेक्शन में जाना और यहाँ पर आपको आपका जो कैशबैक है वो मिलेगा। और गाइस ये रियल पैसे होंगे जिसको आप लोग या तो अपने bank account के ऊपर ले सकते हो या फिर आप चाहो तो इसके अमेजॉन के गिफ्ट वाउचर्स मंगा सकते हो। तो सोचो आपका ऑनलाइन जो शॉपिंग करने का एक्सपीरियंस है वो कितना बदल जाएगा कि ऑनलाइन शॉपिंग करते करते भी आप लोग कैशबैक के थ्रू रियल पैसे कमा रहे हो। तो गाइस देर किस बात की, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, CHATTER25 कोड का आप लोग यूज करो और भाई अपने ऑनलाइन शॉपिंग के एक्सपीरियंस को और भी ज्यादा कमाल का बना लो। नेक्स्ट गाइस हमको देखने को मिलती है बैकी लिंच जो कि रिंग में आती है और यहाँ पर उनका एक ही सवाल होता है कि मुझे बैड गाय की तरह क्यों दिखाया जा रहा है, क्योंकि मैं तो समर स्लैम के अंदर आई थी जब कोई मैच नहीं था तो मेरी वजह से ही तो समर स्लैम के अंदर smackdown का विमेंस चैंपियनशिप का मैच हो पाया और इसमें मेरी क्या गलती है, बियांका बेलेयर तुम प्रिपेयर नहीं थी, मैं तो प्रिपेयर होकर आई थी। जब से मैंने चैंपियनशिप छोड़ी थी तब से मेरा एक ही गोल था और वो था कि मेरे को दोबारा से चैंपियनशिप जीतनी है। इसके बाद जो बियांका बेलेयर आती हैं और वो यहाँ पर ये कहती है कि देखो मेरे को इस बात को एडमिट करने में कोई भी दिक्कत नहीं है कि मैं एम्बेरस्ड हूँ जिस तरीके से मेरे हाथ से चैंपियनशिप गई है, लेकिन आज देखो रोमन रेंस अपनी Universal Championship को डिफेंड कर रहा है तो क्यों ना तुम भी आज इस शो के ऊपर जो है अपनी चैंपियनशिप को डिफेंड करो। अब बैकी लिंच क्योंकि हील है तो वो ऑब्वियसली अपनी चैंपियनशिप को डिफेंड नहीं करना चाह रही होती हैं और वो वहां से चली जाती हैं। लेकिन हमको बैक स्टेज गाइस ये पता चलता है कि बैकी लिंच जो है नेक्स्ट वीक अपनी कॉन्ट्रैक्ट साइनिंग करने वाली हैं और एक्सट्रीम रूल्स के लिए जो मैच है उसको ऑफिशियल करने के लिए आपको नेक्स्ट वीक कॉन्ट्रैक्ट साइनिंग देखने को मिलेंगी इन दोनों सुपरस्टार्स के बीच में। मतलब मेडिसन स्क्वायर गार्डन का जो शो है डब्ल्यू डब्ल्यू डेफिनेटली उसको बड़ा बनाना चाहती है और इसीलिए डब्ल्यू डब्ल्यू ने जो कॉन्ट्रैक्ट साइनिंग है उसको भी ऑफिशियल कर दिया। तो ये वो चीज़ थी जो कि आज हमको विमेंस डिवीजन के इस मैच से जानने को मिलती है। इसके बाद गाइज हमको जिगलर और रिक बूक्स का मैच देखने को मिलता है, लेकिन मैच से पहले जिगलर जो है टोनी स्टॉर्म को पटाने की कोशिश कर रहे हैं। अब आपको पता है जो हमारे जिगलर हैं उनका रिकॉर्ड रहा है लड़कियां पटाने का, पास में उन्होंने बहुत सारे ऐसे अपने डब्ल्यू डब्ल्यू करियर के अंदर लड़कियां पटाई हुई हैं। तो वो यहाँ पर टोनी स्टॉर्म से कहते हैं कि क्यों ना तुम आज मेरे को सपोर्ट करने आओ, आके तुम जो है फ्रंट रो पर बैठो जब मैं रिक बुक्स को हराऊंगा। लेकिन यहाँ पर उनका ही पोपट हो जाता है, वो ये कहती हैं कि मैं तो रिक बुक्स को सपोर्ट कर रही हूँ। तो जिगलर जो है फिर जाते हैं मैच करने और भाई क्या ही करेंगे, उनके तो दिन ही बेकार चल रहे हैं क्योंकि जिगलर यहाँ पर रिक बुक्स से भी पिनफॉल के सहारे से हार गए। तो पता नहीं भाई जो जिगलर है उनका करियर किस तरफ जा रहा है। एक टाइम पर वो किस लेवल पर सुपरस्टार होते थे, मुझे याद आ रहा है वो सर्वाइवर सीरीज़ का टाइम, जिस टाइम पर भाई वो आ, मतलब कैसे अथॉरिटी के अगेंस्ट जाकर जॉन सीना की जब वो टीम में थे वो टाइम याद आ रहा है। लेकिन भाई फिलहाल जो जिगलर का हाल है वो काफ़ी ज़्यादा बेहाल है। इसके बाद गाइस हमको अगला मैच देखने को मिलता है Cesaro वर्सेस सेथ रॉलिंस का। और जब ये मैच मुझे सुनने में आया कि मैच हो रहा है, मैं कह रहा भाई ये क्या मैच हो रहा है, क्यों डब्ल्यू डब्ल्यू दोबारा से इसको बुक कर रही है। लेकिन जब ये मैच एंडिंग पर पहुंचा तब मुझे समझ में आया कि भाई इस मैच में सीन क्या है। अब ये मैच चल रहा था, सिजारो की तरफ से हमको स्विंग देखने को मिलता है, सेथ रॉलिंस यहाँ पर पूरी कोशिशें कर रहे हैं सिजारो को हराने की और वो ये भी कहते हैं कि मेरी इंस्पिरेशन अब एज है, मैं एज की तरह लड़ने की कोशिश करूंगा और वो यहाँ पर एज की तरह मूव भी परफॉर्म कर रहे होते हैं। उसके बाद क्या होता है, सिजारो को यहाँ पर चेयर से अटैक कर दिया सेथ रॉलिंस ने, जिसकी वजह से डिस्क्वालिफिकेशन से मैच खत्म हो जाता है। उसके बाद जिस तरीके से वो वो चेयर तोड़ के वो एज ने बार बार रोमन रेंस जे जिमी ऊसो के ऊपर सबमिशन नहीं लगाया था, वैसे भी यहाँ पर सेथ रॉलिंस ने किया। मतलब पूरा एज को टॉन्ट कर रहे थे कि कैसे भी करके एज बाहर आ जाए और एज की तरह ही सारी उन्होंने यहाँ पर हरकतें करी और इस चीज़ ने एक्चुअल में एज को बेबस कर दिया कि भाई वो बाहर आए और एज जो है सेव करने आ गए सिजारो को। जब वो कुर्सियों के बीच में फंसा के सेथ रॉलिंस को सेथ रॉलिंस सिजारो को मारने की कोशिश कर रहे होते हैं, उन्होंने अपना कर्व स्टॉर्म तो लगा ही दिया होता है, लेकिन एज यहाँ पर बचाने के लिए आ जाते हैं और सेथ रॉलिंस को वहां से भागना पड़ जाता है। और बैक स्टेज से हमको ये जानने को मिलता है कि एज ये कहते हैं कि मुझे तो लग रहा था कि भाई सेथ रॉलिंस मान जाएगा, इसकी चैप्टर ओवर हो चुका है, लेकिन अब अगले हफ्ते मैं इसको देखूंगा। और गाइस अगले हफ्ते के मेडिसन स्क्वायर गार्डन के शो के लिए एज और सेथ रॉलिंस का मैच भी ऑफिशियल हो गया। तो एक और बड़ा मैच डब्ल्यू डब्ल्यू ने अगले शो के लिए ऑफिशियल कर दिया है। भाई अगली smackdown तो क्या धांसू होने वाली है, इस वाले शो को तो हम बिल्कुल ही मिस नहीं कर सकते और इस चीज़ को देखने में भी काफ़ी मजा आया। नेक्स्ट हमको केओ शो देखने को मिलता है। कुछ भी नहीं था गाइस इसके अंदर, मुझे लग रहा था कि मतलब ये तो रेसलिंग शो के ऊपर भी होना बिलोंग नहीं करता है। बैरन कॉर्बिन आते हैं, वो साथ में लोगन पॉल को लेकर आते हैं, इनके बीच खटपट हो रही है, केविन ओवंस फेस हैं, बाकी ये दो हील हैं, इन्होंने आकर अटैक कर दिया। बैरन कॉर्बिन Happy Corbin तो हैं लेकिन स्टिल वो एक हील हैं, ये चीज़ हमको पता चलती है जब उन्होंने केविन ओवंस को जो है चोक स्लैम लगा दिया। बाकी बकवास सा सेगमेंट था, फैंस भी इससे बोर हो रहे थे, क्राउड भी यहाँ पर तगड़ा बू कर रहा था लोगन पॉल को, और ये चीज़ जो है हम लोग क्लियरली सुन सकते थे। इसके बाद हमको डोमिनिक वर्सेस सैमी जेन का मैच देखने को मिलता है। अगेन यहाँ पर डोमिनिक की हार हो चुकी है जब सैमी जेन ने अपनी हेलुआ किक लगा दी, और डोमिनिक जिस टाइम पर आए थे जब उन्होंने डेब्यू किया था सेथ रॉलिंस के सामने, जैसी उनकी परफॉर्मेंस थी उनका स्टॉक काफ़ी हाई लग रहा था, लेकिन धीरे धीरे भाई वो डल होते जा रहे हैं, मुझे ऐसा लग रहा है शायद डब्ल्यू डब्ल्यू को कुछ तो उनके साथ इंटरेस्ट नहीं करने की जरूरत है, वरना मुझे लग रहा है कि फैंस जो है उनसे अपना इंटरेस्ट खो सकते हैं। और बात करें शो के मेन इवेंट की, जहां पर था यूनिवर्सल चैंपियनशिप के लिए match Finn Balor versus Roman Reigns के बीच, लेकिन मैच से पहले ही स्ट्रीट प्रॉफिट्स के आने से पहले ऊसोस ने जो है जमकर धो दिया फिन बैलर को। उन्होंने स्टील स्टेप से जो है बिल्कुल पिचका दिया फिन बैलर को। स्ट्रीट प्रॉफिट्स आए जरूर सेव करने, लेकिन तब तक फिन बैलर का हाल जो है वो बुरा हो चुका था और रोमन रेंस ने डेफिनेटली इस बात का एडवांटेज लिया। हालांकि इतना ज़्यादा भी नहीं लिया, ऐसा लगा नहीं कि फिन बैलर को ज़्यादा कुछ मारा मैच से पहले। मैच की पेस काफ़ी ज़्यादा थी, ज़्यादा कुछ टाइम भी नहीं दिया मैच को, और इस मैच के अंदर ऐसा लग रहा था कि जैसे मैंने आपसे कहा था कि भाई कुछ ना कुछ तो इंटरफेरेंस होगी, लेकिन वो मैच से पहले ही हो गई थी। फिन बैलर ने अपना फिनिशर कूड ग्रास भी लगा दिया था इसमें, और ऐसा लग रहा था कि रोमन रेंस भाई गए गए गए, ऐसा एक्चुअल में इस मैच के अंदर लगा। लेकिन क्योंकि हमको पता था रोमन रेंस कहाँ ही हारने वाला है इस मैच के अंदर, किक आउट तो उन्होंने किया और साथ में उन्होंने लो ब्लो भी लगा दिया। और मैच के एंडिंग के अंदर क्या होता है कि रोमन रेंस ने अपना सबमिशन मूव लगा दिया, जिस पर भाई हो गए हमारे फिन बैलर पास आउट और रोमन रेंस कर जाते हैं सक्सेसफुली अपनी चैंपियनशिप को रिटेन। माइकल कोल यहाँ पर बार बार टीज भी कर रहे थे कि क्या ब्रॉक लेसनर आ सकता है, क्या ब्रॉक लेसनर आ सकता है। एक बार को जो एरेना है ना वो लाल लाल सा हो भी गया था, तो ऐसा लगा था कि क्या ब्रॉक लेसनर आ गया है। लेकिन गाइस ब्रॉक लेसनर तो, तो हमको शो पर नहीं देखने को मिले, लेकिन नेक्स्ट वीक के लिए ब्रॉक लेसनर आने वाले हैं शो के ऊपर। तो गाइस डेफिनेटली एक्साइटमेंट है काफी ज्यादा। अभी इसके बारे में नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम लोग बात करेंगे। लेकिन गाइस CashKaro एप्लीकेशन को डाउनलोड करना बिल्कुल भी मत भूलना, जिसका लिंक है डिस्क्रिप्शन के अंदर। CHATTER25 कोड यूज करना और गाइस शॉपिंग का एक्सपीरियंस आप लोग अपना बढ़िया कर सकते हो। बाकी गाइस अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक जरूर कर देना, चैनल को आप लोग कर सकते हो सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन बेल को on, and see you guys in my next video.